आज है पाँच जनवरी शुक्रवार और आज है विलासिता का वार, लक्ष्मी का वार। सुकर्मा योग के बनने से लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ बॉन्डिंग होगी मजबूत। चंद्रमा राहु का षडाष्टक दोष अचानक से खर्चे बढ़ा सकता है। वहीं शनि चंद्रमा का नवम पंचम राजयोग आपके साथ आज जॉब में न्याय होगा। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ बॉन्डिंग कैसे मजबूत हो, इसके विशेष उपाय बताऊंगा। और कार्यक्रम के अंत में एस्ट्रो ज्ञान में जानेंगे चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग अगर आपकी कुंडली में सेवंथ हाउस में हो तो क्या होगा इसका प्रभाव। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं Suresh Shrimali और आप देख रहे हैं पांच जनवरी शुक्रवार आज का राशिफल। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी कहानी। एक साधु एक पेड़ के नीचे चौपाल पर बैठे हुए रोजाना चिल्लाया करते थे, जो चाहोगे सो पाओगे, जो चाहोगे सो पाओगे। कई लोग तो पागल कहते थे, लेकिन एक दिन एक युवा वहां पहुंच गया और कहा कि बाबूजी या बाबा जी, मैं जो चाहता हूं कि आप दे सकते हो। कि हाँ बेटा, मैं तुम्हें दे सकता हूं, बताओ तुम्हें क्या चाहिए। कि मैं बहुत बड़ा हीरो का व्यापारी बनना चाहता हूं। तो उन्होंने कहा ठीक है, ऐसा ही होगा, तुम एक काम करो। वो बोले, मैं तुम्हें दुनिया का सबसे अनमोल हीरा दे रहा हूं और लोग इसे समय कहते हैं। इसे तेजी से अपनी मुट्ठी में पकड़ लो, तुम जितना चाहो उतने हीरे बना सकते हो। युवक अभी कुछ सोच ही रहा था कि साधु उसका दूसरी हथेली पकड़ते हुए बोलते हैं, पुत्र इसे भी पकड़ लो, यह दुनिया का सबसे कीमती मोती है, लोग इसे धैर्य कहते हैं। जब कभी समय बहुत देने के बावजूद परिणाम न मिले तो इस कीमती मोती को धारण कर लेना, ये तुम्हें धैर्य सिखाएगा और वह दुनिया में कुछ भी प्राप्त कर सकता है। गंभीरता से साधु की बातों पर विचार करने के बाद वो एक हीरे के व्यापारी की नौकरी करता है और देखते देखते वो खुद बहुत बड़ा व्यापारी बन जाता है अपनी मेहनत के बल पर, क्योंकि उसके पास समय और धैर्य वो दो हीरे और मोती थे जिनके बल पर उसने अपने लक्ष्य को प्राप्त किया और आप भी ये कर सकते हैं। इसलिए अपना आज से टाइम बिल्कुल वेस्ट नहीं करें और खूब मेहनत करने के बाद परिणाम न मिले तो पेशेंस रखिएगा, आप वो सब कुछ पालेंगे। प्रिय साथियों, Suresh Shrimali यूट्यूब चैनल से तो आप जुड़े ही हैं, लेकिन grahon ka khel का लिंक ऊपर आई बटन में और नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, आप इस चैनल को भी देख सकते हैं। रोचक और महत्वपूर्ण जानकारी देता हूं। आप अपनी पर्सनल या प्रोफेशनल लाइफ की किसी समस्या को लेकर फिलहाल मुझसे पर्सनली मिलना चाहते हैं तो मैं पांच और बीस जनवरी को मुंबई में हूं, छह जनवरी बेंगलुरु, सात जनवरी हैदराबाद, ग्यारह जनवरी रांची, बारह और तेरह जनवरी को काठमांडू नेपाल में रहूंगा, चौदह और अट्ठाईस जनवरी को दिल्ली, उन्नीस जनवरी जोधपुर, इक्कीस जनवरी नागपुर, छब्बीस जनवरी अहमदाबाद और सत्ताईस जनवरी बड़ौदा और चौबीस और पच्चीस फरवरी में मैं दुबई में रहूंगा। आप चाहें तो यहां पर्सनल मिल सकते हैं। चंद सेकंड आप लोगों को लूंगा आज की कुंडली और आज के पंचांग को लेकर। देखिए, आज रात को ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट तक नवमी और बाद में दशमी तिथि रहेगी। आज शाम को सात बजकर पचास मिनट तक चित्रा नक्षत्र और फिर स्वाति नक्षत्र रहेगा। ग्रहों से बनने वाले कल की तरह वाशी, आनंद आदि, सुनफा, पराक्रम, लक्ष्मी नारायण योग के साथ तो कल की तरह मिल ही रहा है, लेकिन आज नया सुकर्मा योग भी बन रहा है। अगर आपकी राशि वृषभ, सिंह, वृश्चिक और कुंभ है तो शश योग लाभ मिलेगा।
आज चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे और आज के दिन शुभ और मांगलिक कार्यों के लिए शुभ समय की तलाश में तो दो बार मिलेंगे। पहला सुबह सवा आठ से सवा दस बजे तक लाभ और अमृत का चौघड़िया और दोपहर को सवा एक से सवा दो बजे तक शुभ का चौघड़िया रहेगा। लेकिन सुबह साढ़े दस से दोपहर बारह बजे तक राहुकाल के समय शुभ और मांगलिक कार्य न किए जाए तो बेहतर है। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब राशिफल की शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि वाले लोगों के आज प्रोफेशनल तरीके से सोचने से तेजी आएगी। इमोशंस में डिसीजन न लें। सुकर्मा लक्ष्मी नारायण योग के बनने से बिजनेस पर्सन को आज सही इन्वेस्टमेंट करने का मौका मिलेगा और जो इन्वेस्टमेंट पहले किया उससे बेनिफिट भी मिल चुका है। वर्क प्लेस पर आप अपने लक के भरोसे न बैठें, अपने प्रयास जारी रखें। भाग्य भगवान भरोसे होता है और भगवान भी उसी का भाग्य बदलते हैं जो मेहनत पर भरोसा करते हैं। जॉब करने वाले लोगों को नए प्रोजेक्ट मिलेंगे, नई जिम्मेदारियां मिलेगी और नहीं तो खुद ही कुछ न कुछ नया तलाश करिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ पॉजिटिव बिहेवियर रखें। सोशल लेवल पर आपकी उम्मीदें बढ़ेंगी। फैमिली में सभी के साथ आपकी बॉन्डिंग अच्छी रहेगी। ऑफिशियल हो या अनऑफिशियल ट्रैवल आपको थोड़ा परेशान भी कर सकता है, लेकिन ट्रैवल को प्लान करके जाइए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज खूबसूरत नई करियर की विंडोज खुलने वाली है। आप आंख और कान खोलकर तैयार रहिए। वृषभ राशि, आज खर्च से और कर्ज से छुटकारा कैसे मिले, इस पर चिंतन और मंथन करिए। बिजनेस में आपको अपने काम करने के तौर और तरीके में परिवर्तन करना चाहिए। पार्टनरशिप बिजनेस में आपको स्वयं के हिस्से से ज्यादा मुनाफा मिल सकता है। किसी और की मदद करने का मौका मिलेगा। वर्क प्लेस पर आपको कुछ चैलेंजेस जरूर मिलेंगे, लेकिन वो परेशानी नहीं लाएंगे। वो जिम्मेदारी समझकर पूरी करोगे तो संतुष्टि लेकर आएंगे। हार्ट पेशेंट और डायबिटिक लोगों के लिए आज का दिन अच्छा नहीं। सामाजिक स्तर पर, सोशल लेवल पर आपकी चर्चा होगी। लव पार्ट और लाइफ पार्टनर को खुश रखने में आप सफल होंगे। परिवार में कहीं से भी कुछ शुभ समाचार प्राप्त हो सकते हैं। इस समाचार को सुनते ही आप खुश हो जाएंगे। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज कड़ी मेहनत से सक्सेस जरूर मिलेगी। बात करते हैं मिथुन राशि की। आकस्मिक धनलाभ, अचानक से किसी से मुलाकात, कोई फायदे के सौदे आपके हाथ लग सकते हैं, इसलिए टाइम वेस्ट मत करिएगा। बिजनेस पर्सन बिना सोचे समझे कोई भी खर्चा और इन्वेस्टमेंट नहीं करे, वरना नुकसान हो सकता है। वर्क प्लेस पर एक्सपीरियंस की कमी के कारण आप कुछ गलती करेंगे और वैसे जिंदगी में चुनौतियां हर किसी के हिस्से में नहीं आती है, क्योंकि किस्मत भी किस्मत वालों को ही आजमाती है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज आपकी परफॉर्मेंस शानदार रहेगी। यदि घर में पानी से संबंधित कोई पेंडिंग काम है या फिर रिनोवेशन का कोई काम है, डॉक्यूमेंटेशन का, जमीन का कोई काम है, आज उसे पूरा कर लीजिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ रोमांच और रोमांस बढ़ेगा। दोस्तों के साथ वीकेंड को एंजॉय करने का प्लान हो सकता है पोस्टपोन हो जाए। बात करते हैं कर्क राशि की।
अच्छी सेहत के लिए अपने माताजी का आशीर्वाद लीजिए और माताजी की खुद की सेहत के लिए ध्यान दीजिए। बिज़नेस में एक्सपेंडिचर बढ़ने, हो सकता है खर्चा बढ़ने के कारण कर्जा लेना पड़े, पैसा उतना ना आए तो सोच समझ के आज के दिन को डिजाइन करें। प्रकृति से मनुष्य बहुत कुछ सीख सकता है। अभी कोहरा चल रहा है, कोहरा हमें सिखाता है कि जिंदगी में जब अंधकार छा जाए, कुछ दिखाई न दे, तो व्यर्थ की कोशिश करने के बजाय एक एक कदम सावधानी से रखिए। वर्क प्लेस पर बहुत ज्यादा स्ट्रेस आपको कोई देगा, आप लीजिएगा मत। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ कुछ परेशानी आ सकती है। ट्रैवल के दौरान कोई लापरवाही भारी पड़ सकती है। फैमिली में किसी बात को लेकर आप कोई बात छुपाएंगे तो उजागर हो जाएगी। स्टोमक रिलेटेड कोई प्रॉब्लम परेशान कर सकती है। grahon ka khel ये कहता है कि न्यू जनरेशन को सलाह दी जाती है कि वो डिसीजन बहुत सोच समझ के लें। IT, medical और लॉ के स्टूडेंट के लिए आज का दिन बहुत शानदार है, लेकिन आपके दोस्त, आपके आसपास के लोग या आपके साथ कोई बुरी बर्ताव या बुरे कोई सलाह दे सकते हैं, आप उनसे बचिए। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब चार राशि बाद आज के गुरु मंत्र में बात करते हैं कि लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ रोमांच, रोमांस, सुखमय दाम्पत्य जीवन के लिए क्या करें। पति पत्नी अपने घर के मंदिर में या फिर लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर अपने घर या किसी मंदिर में मखाने और बताशे, ग्यारह लक्ष्मीदायक कौड़ियां और पांच लाल पुष्प अर्पित करें। इसी के साथ अपने घर की अलमारी या तिजोरी में लाल गुलाब जरूर रखिए। प्रेम और अपनापन बढ़ाने के लिए बेडरूम में प्यार के प्रतीक राधा कृष्ण की या प्रेमी जोड़े की पेंटिंग लगाइए। तीन कुंवारी कन्याओं को गुड़ और तिल से बनी मिठाई खिलाइए और पति पत्नी या लव बर्ड्स एक दूसरे को आज रोज गिफ्ट कर दें। शांति सुखद एहसास लेकर आएगी। आइए अब बात करते हैं सिंह राशि की। साहस, करेज और एंथुजियास्टिक रहते हुए दिन गुजरेगा। सुकर्मा लक्ष्मी नारायण योग के बनने से बिजनेस पे अटके लटके भटके काम कैसे पूरे हों, इस पर स्पेशल स्ट्रेटेजी आपको अपनानी चाहिए। गवर्नमेंट रिलेटेड काम आगे बढ़े, इसके लिए आज सिफारिश किसी लगानी पड़ सकती है। बिजनेस पर्सन को ऊंचाई तो ले जाने के लिए प्लानिंग और इंप्लीमेंटेशन, इन दोनों पर खुद चिंतन और मंथन करना चाहिए। वर्क प्लेस पर ट्रांसफर, जॉब चेंज की कवायद तेज हो सकती है। सेहत को लेकर आज आप हो सकता है पूरे लकी न रहें। पारिवारिक सदस्यों का भी सहयोग रहेगा, पर घर में किसी तरह की स्पिरिचुअल एक्टिविटी या शुभ और मांगलिक कार्य योजना आज बन सकती है। परिवार में आज कोई सरप्राइज आपको दे सकता है। न्यू जनरेशन का जीवन के प्रति दृष्टिकोण अगर पॉजिटिव रहेगा तो आज सब कुछ पॉजिटिव रहेगा। सोशल लेवल पर आप कुछ भी पोस्ट करने से बचिए। जनरल हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम, आज टीचर, कोच, मेंटोर से बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। बात करते हैं कन्या राशि की। पैसे से पैसा कैसे कमाया जाए, खर्च और कर्ज को कैसे कंट्रोल किया जाए और आने वाले दिनों में पैसे की व्यवस्था कैसे रखनी है, इस पर बात करिए। बिजनेस में आप द्वारा अपनाई गई स्ट्रेटेजी के कारण बिजनेस ग्रोथ पकड़ेगा और वर्क प्लेस पर सब कुछ एक साथ करने के बजाय काम को एक एक करके करने का प्रयास करें। एम्प्लॉयड पर्सन की ऑफिशियल सिचुएशन की बात करें तो दिन सामान्य बीतेगा, न तो ज्यादा काम रहेगा और न ही ज्यादा आराम रहेगा।
वर्क प्लेस पर दिन आपके पक्ष में हो, इसके लिए हर काम की डेडलाइन तय करके काम करिए। सामाजिक स्तर पर काम करते हुए किसी की पॉलिटिक्स आपके आड़े आ सकती है। जो पारिवारिक संपत्ति है उससे संबंधित विवाद कम हो सकते हैं आपके त्याग के कारण। लव पार्ट और लाइफ पार्टनर के साथ मीठी यादें आप तरोताजा कर लेंगे। वीकेंड को एंजॉय करने का भी मौका मिलेगा। सेहत के मामले में बदलता मौसम आपको परेशान कर सकता है, ख्याल रखिए। जनरल हो या कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करने में स्टूडेंट को रिवीजन करना चाहिए और ग्रुप डिस्कशन करने से बड़ा लाभ मिलेगा। बात करते हैं तुला राशि की। आज आईक्यू और ईक्यू लेवल बेटर होगा। कुछ पढ़ने लिखने अपनाने से सीख कर जो अप्लाई करने से बहुत कुछ मिलेगा। सुकर्मा लक्ष्मी नारायण योग के बनने से बिजनेस में चैनल पार्टनर की हिस्सेदारी आपके लिए फायदेमंद रहेगी। आप अपने पार्टनर से बैठकर बात करिए। जो बिजनेस पर्सन लोन लेने के प्रयास में है, आज उनको सफलता मिल सकती है। एम्प्लॉयड पर्सन घर और ऑफिस दोनों जगह कोऑर्डिनेशन कैसे बिठाए, इसके लिए आज आपको बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है और बहुत अच्छे से आज दिन को गुजारिएगा। मेरे प्रिय साथियों, वर्क प्लेस पर सीनियर और बॉस आपके काम को अप्रिशिएट करेंगे और हो सकता है कि पीठ पीछे भी तारीफ करें और आपके अंदर अहंकार आ जाए, घमंड वो नहीं आए। परिवार में छोटे भाई बहन और बच्चों के साथ प्रसन्नता हो, इसके लिए आप उनके साथ बैठिए, बात करिए, उनकी कंपनी पर भी ध्यान दीजिए। लव पार्ट और लाइफ पार्टनर साथ मौज मस्ती के साथ दिन गुजरेगा। जेब भी आज आपकी ढीली होने वाली है। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स बहुत ज्यादा ध्यान दीजिए तो दिन बेहतर हो सकता है। वृश्चिक राशि, नए संबंध और नए संपर्क भले ही बन जाए, पर दिल खोलकर अपने काम के राज मत बताएं। कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ सकती है, पैसा फंसना, नुकसान और धोखा हो सकता है। आपका हर एक पैसा आपके लिए बहुत कीमती है, इसलिए सोच समझ के खर्च और इन्वेस्टमेंट करें। बिजनेस पर्सन को किसी उधार माल देने से बचना चाहिए, अन्यथा पैसा डूब भी सकता है। वर्क प्लेस पर एक्स्ट्रा वर्कलोड आपको थोड़ा चिंता में डाल सकता है, सेहत भी गड़बड़ हो सकती है। लेकिन लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ कोई बड़ा डिसीजन लेना हो तो इमोशंस में आकर ना लें। सेहत से संबंधित ट्रैवल संभव है। सामाजिक स्तर पर आपके नेगेटिव थॉट्स प्रतिष्ठा में कमी लाएंगे। ज्यादा दौड़ धूप मत करिए, बस स्मार्ट वर्क करिए। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स आप कमर कस के तैयार हो जाएं। वीकेंड और ये सारी चीजें हो चुकी है, न्यू ईयर सब हो चुका है, लेकिन अब टाइम वेस्ट मत करिएगा। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब मैजिकल न्यूमरोलॉजी में आठ राशि के बाद बात करते हैं कि अगर आपके नाम के जो स्पेलिंग है उसके बीच में जी, जी फॉर गॉड अगर अल्फाबेट आता है तो उन लोगों के पास स्किल बहुत अच्छी होती है और वो धनी और शक्तिशाली होते हैं। वे संकोच जरूर करते हैं, अपनी मन की बात पूरी कह नहीं पाते हैं और विश्वास ज्यादा करके धोखा खाते हैं। वे अपने काम को लेकर हमेशा समर्पित और मेहनती होते हैं <clears throat> और किसी भी कीमत पर अपने लक्ष्य को प्राप्त जरूर कर लेते हैं। अपने लक्ष्य तक पहुंचने के लिए वे कभी भी किसी अन्य व्यक्ति को नीचे नहीं धकेलते हैं, बल्कि सदैव छोटी लकीर के आगे बड़ी लकीर बनाने में विश्वास करते हैं। साथ साथ वो सब कुछ प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन अपनों के द्वारा ही ठगे जाते हैं। चेक करिए आपके नाम की स्पेलिंग में क्या जी आता है। आइए बात करते हैं धनु राशि की।
आपका प्रॉफिट कैसे बढ़े, बिस्तर से उठते वक्त अपने डे को डिजाइन कर ले, फिर दिन वैसा ही होगा। बिजनेस में आपका वर्किंग स्टाइल दूसरों के मध्य आपकी छवि अलग ही बनाएगा। बिजनेस में नुकसान देखकर बिल्कुल भी परेशान ना हो, क्योंकि स्थितियां जल्द ही बदलेगी। वर्क प्लेस पर कोई भी डिसीजन बिना सोचे समझे न लें। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स के लिए आज नए ऑफर मिल सकते हैं। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर के साथ दिल की बात शेयर करने का दिन है। सामाजिक स्तर पर आपके किसी काम को लेकर आपकी प्रशंसा होगी। सर दर्द और बदन दर्द परेशान कर सकता है। न्यू जनरेशन को वर्तमान समय को देखते हुए समझदारी विकसित करनी चाहिए, जिसके लिए उन्हें तर्क और वितर्क जो है उसमें कुतर्क नहीं करना चाहिए। स्पोर्ट्स पर्सन को आज फोकस रहना चाहिए और लक्ष्य बनाकर चले, क्योंकि लक्ष्य जीवन के सबसे कड़वे इम्तहानों का सबसे मीठा फल होता है। मकर राशि, आपकी जॉब क्या है? आप दिन भर किस काम से अपना दिन गुजारते हैं, उसमें रूटीन में थोड़ा परिवर्तन करिए, एंथुजियाज्म डेवलप होगा। सुकर्मा और लक्ष्मी नारायण योग के बनने से बिजनेस में आ रही कठिनाइयों को दूर करते हुए अपने स्टेटस को आप और इंक्रीज कर पाएंगे। वर्क प्लेस पर किस्मत का पहिया आपके साथ चलने से आपके काम बिना किसी मदद के आगे बढ़ जाएंगे। एम्प्लॉयड पर्सन को किसी नए काम की शुरुआत से पहले पुराने काम को पूरा कर देना, करने में जोर देना चाहिए। फैमिली में किसी से हो रहे मनभेद और मतभेद सुलझ जाएंगे। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर की फीलिंग को समझने के बाद आपकी बॉन्डिंग मजबूत होगी। न्यू जनरेशन की बात करें तो भावनात्मक उतार चढ़ाव आज आपको डिस्टर्ब और डिस्ट्रैक्ट कर सकते हैं। जंक फूड और स्ट्रीट फूड से दूरी बनाएं। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, आज आपका टैलेंट बोलेगा, आप नहीं बोलेंगे। कुंभ राशि, स्पिरिचुअलिटी और दान, पूजा पाठ, धर्म कर्म या ज्ञान आपका बढ़ेगा। सुकर्मा और लक्ष्मी नारायण योग के बनने से पराक्रम आपका बढ़ेगा और मेडिकल और pharmaceutical business, construction, properties, mining से जुड़े हुए लोगों को लाभ मिलने वाला है। शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट लाभ देगा। वर्क प्लेस पर सभी का साथ और सहयोग आपको मनचाही सफलता दिला सकता है। जॉब करने वाले लोगों को अगर नए प्रोजेक्ट पर जाने का अवसर मिलता है तो उससे गंवाए नहीं, क्योंकि समय आपको आज बहुत कुछ सिखा भी सकता है, दिला भी सकता है। फैमिली प्रोग्राम के दौरान किसी खास से आपकी पहचान बढ़ेगी। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर में खुशनुमा वातावरण बढ़ेगा। सेहत को लेकर आज अवेयर रहिए, बिना किसी कारण के यात्रा हो तो यात्रा न करें। न्यू जनरेशन मानसिक तौर पर खुद को तैयार और तत्पर बनाए। जिम्मेदारियां मिले तो उसे समझकर आप उस पर अमल करिए। सोशल लेवल पर आज पॉलिटिकल सपोर्ट आपको मिलेगा। स्पोर्ट्स पर्सन को आज कोई बड़ा पद मिल सकता है। बात करते हैं मीन राशि की। यात्रा में बहस बतंगड़ का रूप ले लेगी, इसलिए यात्रा न करें, छोटी कर लें, किसी और को भेज दें। लेट लतीफी, आलस्य, लापरवाही और ओवर कॉन्फिडेंस के चलते आज बिजनेस पर्सन के लिए दिन अच्छा नहीं और पैसों के लेन देन में भी आप सावधानी नहीं रखेंगे तो पैसा फंसना, नुकसान और धोखा हो सकता है, धन की हानि हो सकती है। वर्क प्लेस पर आप अपने काम में गपशप ज़्यादा मत करिएगा। जहाँ पर जितनी ज़रूरत है वहाँ रहिए, जहाँ ज़रूरत खत्म निकल जाइए। एम्प्लॉयड पर्सन को क्रोध को क्रोध के कारण या क्रोध को अपने से दूर रखना चाहिए, क्योंकि इस क्रोध से ज़ुबान खराब होगी, रिश्ते भी खराब होंगे। परिवार में सभी आपके बदले हुए बिहेवियर से थोड़े परेशान हो सकते हैं। इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में थोड़ा आराम भी करना चाहिए और परिवार के साथ लेजर टाइम व्यतीत करना चाहिए। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर में किसी थर्ड पर्सन की एंट्री प्रॉब्लम क्रिएट करेगी। स्टूडेंट, आर्टिस्ट और प्लेयर्स, जी जान लगा दीजिए, यह समय आपका है। ड्राइव करते समय बहुत ध्यान रखिए, वरना आज कोई तकलीफ़ हो सकती है। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में दो बातें करते हैं। <clears throat> पहला, एस्ट्रो ज्ञान। चंद्र मंगल का महालक्ष्मी योग अगर आपकी कुंडली में सेवंथ हाउस में है तो व्यक्ति बहुत अट्रैक्टिव होता है, <clears throat> निष्पक्ष होता है, उसके पास बहुत सारे विकल्प होते हैं, शांत दिमाग से वो सोचता है। लव पार्टनर और लाइफ पार्टनर उसे बहुत सुखद एहसास देते हैं, लेकिन कई बार एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर बहुत ज़्यादा कामुक हो जाते हैं, दो चार रिलेशन बना लेते हैं, लेकिन वो पूर्ण रूप से पार्टनर के प्रति वफादार नहीं रह पाते हैं। धन लाभ के बारे में सोचते हैं और मान सम्मान के बारे में भी सोचते हैं, लेकिन कई बार संकीर्ण मानसिकता के कारण उनके अपने रिश्ते दूर हो जाते हैं। दूसरी बात, अगर आज आपका जन्मदिन, मैरिज एनिवर्सरी कोई स्पेशल डे है, तो मां गौरी का ध्यान करते हुए उन्हें सफेद मिठाई का भोग लगाएँ। 11 मिनट तक मां का ध्यान करें और बाद में प्रसाद ग्रहण कर अक्षत, दूध, धूप, अगरबत्ती और इत्र अपनी श्रद्धा के अनुसार लोगों में डोनेट करना चाहिए, कल्याण होगा। प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। आप मुझसे पर्सनली मिल सकते हैं या फिर टेलीफोनिक और वीडियो कॉन्फ्रेंस या अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। दिए गए नंबर पर संपर्क करके पूरी जानकारी हासिल कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद। आत्मविश्वास की ताकत वही समझ सकता है जिसके पास आत्मविश्वास हो। अगर आपके भीतर या आपके अपनों के भीतर आत्मविश्वास की कमी है, अपने मन की बात कह नहीं पाते हैं, तो अब ऐसा होगा कि आप अपनी हक की लड़ाई लड़ पाएंगे। मकर संक्रांति के पावन अवसर पर हम उससे ठीक एक महीने पहले 16 दिसंबर से मलमास में आपके लिए आदित्य साधना तैयार कर रहे हैं। भेजिए अपना नाम, माता पिता का नाम, हम आपके नाम से ऐसा कवच का निर्माण करेंगे कि जिससे आपके भीतर आत्मविश्वास जागृत होगा।